नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Bihar, मैं हूं आपके साथ असलम अब्बास। Rahul gandhi कांग्रेस के चेहरा आइकन और पूर्व कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष को सुप्रीम कोर्ट से निचली अदालत पर मिले फैसले और सजा पर रोक लग गई है, जिसके बाद से इंडिया नाम की जो विपक्षी एकता है उसके अंदर जोश और खरोश पूरे लबरेज है, लबालब है, भरा हुआ है। ऐसा इसलिए कहा जा रहा है कि जिस तरीके से Rahul gandhi पर आए फैसले के बाद कांग्रेस के तरफ से मीडिया के सामने आया गया, मौजूदा नरेंद्र मोदी की सरकार के बारे में बोला गया, संविधान और कानून और नियम के बारे में बोली गई, संसदीय प्रणाली, लोकतांत्रिक व्यवस्था के बारे में बोला गया, इन तमाम बातों को लेकर ऐसा महसूस किया जा रहा है, कहा जा रहा है कि अब शायद कांग्रेस पूरी तरीके से फ्रंट फुट पर आ गई है, यानी कि अब जो है पूरे जोश और खरोश के साथ जो है राजनीतिक पिच पर बैटिंग करेगी, फील्डिंग करेगी, बॉलिंग भी करेगी। और इसी बैटिंग फील्डिंग बॉलिंग के बाद जो विपक्षी एकता की मुहिम की बात हो रही थी, विपक्षी एकता की मुहिम जो चलाई जा रही थी, जिसमें सबसे पहले अहम जो रोल जो निभाने वाला शख्स का नाम था वो बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar थे। दो बैठक हो चुकी है, रंग ला चुकी है, रूप बन चुका है। अब तीसरी बैठक की कवायद है, तीसरी बैठक होनी है, जिसकी चर्चा बेंगलुरु की बैठक में साफ-साफ किया गया था और कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने इस बात का ऐलान भी किया था कि तीसरी बैठक Mumbai में होगी। लेकिन बड़ा सवाल था कि वो बैठक कब होना है, तो बैठक की तारीख अब लगभग फिक्स हो गई है, तय हो गया है। यानी कि ये जो बैठक की तारीखें थी, बैठक की जो तिथि थी, वो Rahul gandhi के कानूनी अड़चन, कोर्ट के फैसले के इंतजार को लेकर शायद रुका हुआ था। और अब जो बातें निकलकर सामने आई है, अब जो कहा जा रहा है उसके मुताबिक बैठक जो है Mumbai में 31 अगस्त या फिर 1 सितंबर को होने जा रही है। और साथ ही साथ जो 11 सदस्यीय कमेटी बनाने की बात हुई थी उसमें Nitish Kumar को भी अहम भूमिका मिलने जा रहा है। यानी अहम भूमिका की जो बात करें तो उसमें मुख्यमंत्री Nitish Kumar इस पूरे इंडिया नाम की विपक्षी एकता की जो मुहिम है उसके संयोजक बनाए जा सकते हैं। जिस तरीके से मुख्यमंत्री Nitish Kumar पूरे देश में घूम घूम कर सभी लोगों को, खास करके विपक्ष के लोग को दावत दिए थे, निमंत्रण दिए थे और ये विचार, ये सोच, ये संकल्प की बात को दोहराई थी कि कैसे 2024 में मौजूदा सरकार नरेंद्र मोदी की सरकार को सत्ता से हटाना है, बेदखल करना है। मुख्यमंत्री Nitish Kumar कई बार खुले मंच पर इस बात को भी कह चुके थे कि अगर हम सब लोग एक साथ आ गए तो 100 सीटों पर इनको समेट देंगे। इनको का मतलब है एनडीए और बीजेपी।
तो अब rahul gandhi का एक तरफ से फैसला आया है, अब ये देखना दिलचस्प होगा कि लोकसभा सचिवालय की तरफ से rahul gandhi की संसदीय प्रणाली की सदस्यता कब बहाल की जाती है। हालांकि इस मामले पर अगर हम गौर करें तो जिस तरीके से लक्षद्वीप के सांसद फैजल के मामले में जो फैसला सुप्रीम कोर्ट का आया था तो उनका जो है 48 घंटे के अंदर उनकी सदस्यता को बहाल कर दिया गया था। क्या rahul gandhi के मामले में भी ऐसा ही हो सकता है या होगा, या फिर कहें कि जिस तरीके से राजनीतिक प्रेरणा की बात होती है, राजनीतिक द्वेष की बात होती है, क्या ये सदस्यता बहाल करने में भी उसी तरीके की प्रक्रिया अपनाई जाएगी? ये देखने वाला ये दूसरा पहलू होगा। लेकिन सबसे बड़ा पहलू जो है विपक्षी एकता की पहलू, यानी कि जिस तरीके से 2024 में भाजपा के अगेंस्ट लड़ने की जो बात हो रही थी, rahul gandhi को दूल्हा बनाने यानी कि पीएम मटेरियल के रूप में पहले ही लालू यादव बोल चुके हैं, आप फिर दूल्हा बनिए बारात हम लोग चलेंगे, इसको भी एक राजनीतिक इशारे के रूप में देखा जा रहा है कि जो विपक्षी एकता की इंडिया नाम की गठबंधन है उसका असली चेहरा rahul gandhi होने वाले हैं। और अब सुप्रीम कोर्ट की तरफ से आया गया फैसला के बाद अब ये पक्का माना जा रहा है कि Mumbai की बैठक में सारा कुछ साफ साफ हो जाएगा और वही सारा कुछ साफ साफ होने में एक तरफ rahul gandhi चेहरा तो शायद घोषित हो जाए या फिर कहें कि अघोषित रूप से rahul gandhi को चेहरा मान लिया जाए, तो दूसरी तरफ Nitish Kumar को अहम जिम्मेदारी मिल जाएगी। और ये कहना कोई संकोच की बात नहीं होगी कि Nitish Kumar इस विपक्षी एकता के मुहिम में संयोजक के रूप में अहम भूमिका निभा सकते हैं। और जिस तरीके से मौजूदा लोकतंत्र को लेकर चर्चाएं हो रही, जिस तरीके से लोकतंत्र को बचाने की बात हो रही, जिस तरीके से लोकतांत्रिक प्रक्रिया को जनता के बीच में लाने की बात हो रही, संवैधानिक संस्थाओं को बचाने की बात हो रही, उन तमाम बातों को लेकर विपक्ष अपनी राग अलाप रही है। तो दूसरी तरफ सत्ता यानी कि एनडीए की तरफ से बार बार कहा जा रहा है कि इन लोगों को जनता के हित, जनता के लोक कल्याणकारी योजनाओं से मतलब नहीं है, सिर्फ और सिर्फ अपनी आकुत संपत्ति या फिर अपना परिवार या अपने झूठ और फरेब को बचाने की बात हो रही है। देखना होगा क्या सचमुच में 31 अगस्त या 1 सितंबर को Mumbai में तीसरी बैठक हो जाएगी, क्या सचमुच में ये तारीख पक्का है या फिर ये सिर्फ जो कयास के जो बातें हैं ये कयास में ही दौड़ रहे हैं, राजनीतिक रूप से सिर्फ कयास ही लगाए जा रहे हैं। क्या rahul gandhi के फैसले आ जाने के बाद सचमुच में विपक्षी एकता में एक अलग सा जोश है, अलग सा उबाल है? क्या सचमुच में बीजेपी को चुनौती देने के लिए अब जो है rahul gandhi and team and विपक्षी एकता की जो मुहिम है सचमुच में फ्रंटफुट पर आकर बोलेगी, रैलियां करेगी, जनता के बीच में जाएगी, जनता की समस्याओं को उठाएगी, क्या सरकार के खिलाफ हमलावर होगी? इन तमाम सवाल है, तमाम बातें हैं। क्या Nitish Kumar को सचमुच में अब केंद्र की राजनीति में जिस तरीके से यूपी से चुनाव लड़ने की बात हो रही है कि मुख्यमंत्री Nitish Kumar यूपी के फूलपुर लोकसभा क्षेत्र या प्रतापपुर लोकसभा क्षेत्र से या कोई भी लोकसभा क्षेत्र से चुनाव लड़ सकते हैं। उनके कार्यकर्ता यानी कि जनता दल यूनाइटेड के कार्यकर्ता और नेता इस बात को जानते हैं, मानते हैं और उनका आग्रह है, गुजारिश है कि Nitish Kumar यूपी से चुनाव लड़ें। ये चर्चाएं हो रही है। खुद Nitish Kumar के करीबी मंत्री श्रवण कुमार खुद मीडिया के सामने बोल चुके हैं कि हमारी पार्टी और कार्यकर्ताओं की ऐसी मांग है। तो क्या सचमुच में Nitish Kumar 24 में केंद्र की राजनीति में अहम भूमिका निभाने जा रहे हैं? क्या बिहार की गद्दी को छोड़ देंगे? इन तमाम सवाल को लेकर चर्चाएं होती रहेगी। फिलहाल आप तीसरी बैठक Mumbai में होना पक्का समझा जा रहा है। खास करके Rahul gandhi को लेकर जो फैसला सुप्रीम कोर्ट की तरफ से आया उसके बाद तो ये तारीख लगभग तय हो गई है। Nitish Kumar को भी अहम जिम्मेदारी मिलने जा रही है, ऐसा माना जा रहा है। आप अपनी राय क्या रखते हैं कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। इस खबर के बारे में क्या सोचते हैं वो भी हमको बताइएगा। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।